नमस्कार दोस्तों, मैं पिंटू सिन्हा, आप सभी को हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल eStudy Vibes में स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज हम लोग पिछले 12 जून से 15 जून का जितना भी इंपॉर्टेंट Current Affairs है उनके बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, टोटल यहाँ पे 10 टॉपिक लाए हैं और उस 10 टॉपिक के साथ बहुत सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, जो आप लोगों के आने वाले एग्जाम जैसे कि Assam direct recruitment, D H S P, N R D, S S C, Assam police, R P F और भी जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम आने वाले हैं उनमें बहुत ही फायदेमंद होगा। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और बहुत सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों को मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहले क्वेश्चन में क्या है, who has become the new chief minister of Odisha recently. तो उड़ीसा का नया चीफ मिनिस्टर कौन बना है recently? Option A Mohan Charan Majhi होगा, Charan C H A R A N, Mohan Charan Majhi. Option B Kanak Vardhan Singh Deo, option C Pravati Parida, option D Naveen Patnaik. थोड़ा हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और बहुत सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग को मिल जाएगा। तो on 12 June 2024 Mohan Charan Majhi has taken oath as the 15th Chief Minister of Odisha. He is the first BJP leader of Odisha to assume the post. He has replaced Naveen Patnaik, the 14th Chief Minister of Odisha. तो पिछले 12 जून को मोहन चरण माझी, तो उड़ीसा का एक ट्राइब है वर्तमान, अ, मतलब मोहन चरण माझी, वो पिछले 12 जून को उड़ीसा का 15वें चीफ मिनिस्टर पद में शपथ ग्रहण किया है। ठीक है, अभी वो बन गया है उड़ीसा का वर्तमान चीफ मिनिस्टर। वो, वो, वो कौन सा नंबर, कौन सा नंबर का चीफ मिनिस्टर है? वो 15 चीफ मिनिस्टर है। ठीक है, 15वें चीफ मिनिस्टर। और वो पहला बीजेपी लीडर है जो उड़ीसा का, उड़ीसा में चीफ मिनिस्टर होके बना है। ठीक है, तो वो पहला बीजेपी लीडर है। उससे पहले, उनसे पहले कोई भी बीजेपी लीडर उड़ीसा में चीफ मिनिस्टर नहीं बना है, नहीं बना था। तो वो पहली, पहली बार बना है। ठीक है, उनसे पहले कौन चीफ मिनिस्टर था? नवीन पटनायक था, वो 14 चीफ मिनिस्टर था उड़ीसा का। ठीक है, तो थोड़ा हम यहाँ पे उड़ीसा के बारे में डिस्कस यहाँ पे लाए हैं। जैसे Odisha is the 8th largest state of India by area. It was formed in 1936 first April. तो उड़ीसा जो स्टेट है वो कब बना था? 1936 के फर्स्ट अप्रैल को बना था उड़ीसा स्टेट। और उड़ीसा स्टेट जो है वो भारत के आठवें बड़ा देश स्टेट है, आठवें बड़ा स्टेट है भारत के। ठीक है, एरिया, एरिया के मुताबिक आठवें बड़ा स्टेट है भारत के। और कब बना था? 1936 के फर्स्ट अप्रैल को। इसलिए हर साल उड़ीसा, उड़ीसा डे या फिर उड़ीसा फॉर्मेशन डे मनाया जाता है हर साल फर्स्ट अप्रैल को। और एक पॉइंट मैं बोल देता हूँ कि उत्कल दिवस, उत्कल दिवस जो है उत्कल दिवस, उत्कल दिवस हर साल फर्स्ट अप्रैल को मनाया जाता है उड़ीसा पे, ठीक है। तो ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि उत्कल दिवस कौन सा स्टेट को, कौन सा स्टेट में मनाया जाता है, तो आंसर होगा उड़ीसा में, उड़ीसा में मनाया जाता है। और कौन से तारीख को मनाया जाता है? फर्स्ट अप्रैल को। वो तो फर्स्ट अप्रैल को उड़ीसा गठन हुआ था, बन वो स्टेट, स्टेट बन गया था उड़ीसा, तो इसलिए हर साल उत्कल दिवस मना, मनाया जाता है फर्स्ट अप्रैल को, या फिर उड़ीसा फॉर्मेशन डे या फिर उड़ीसा डे बोलते हैं फर्स्ट अप्रैल को, ठीक है। तो उड़ीसा में टोटल राज्यसभा सीट कितना है? दस सीट है। और टोटल लोकसभा सीट्स कितना है? ट्वेंटी वन सीट्स है, ठीक है। और उड़ीसा का वर्तमान गवर्नर कौन है? रघुवर दास, वो उड़ीसा का वर्तमान गवर्नर है। उड़ीसा का कैपिटल का कैपिटल भुवनेश्वर है, ठीक है। तो इस टॉपिक से हम लोग को क्या क्या मिला? वर्तमान जो उड़ीसा का चीफ मिनिस्टर बना है मोहन चरण माझी, वो पंद्रहवें चीफ मिनिस्टर है और वो पहला बीजेपी लीडर है जो उड़ीसा का चीफ मिनिस्टर बना है, ठीक है। और उनसे पहले मोहन चरण माझी से पहले कौन चीफ मिनिस्टर था? नवीन पटनायक था। उड़ीसा हमारे भारत का आठवें बड़ा स्टेट है एरिया के मुताबिक, और उड़ीसा का फॉर्मेशन डे को उत्कल दिवस भी बोलते हैं। उड़ीसा में दस सीट्स है राज्यसभा का, लोक लोकसभा सीट्स है इक्कीस सीट, और उड़ीसा का वर्तमान गवर्नर का गवर्नर कौन है? रघुवर दास है। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन ए रघुवर दास। और एक और एक पॉइंट मैं यहाँ पे बोल देता हूँ, जैसे कनकवर्धन सिंह देव और प्रभाती परिदा, ये ऑप्शन बी बी और ऑप्शन सी, ये दोनों को, ये दोनों, इन दोनों को मतलब उड़ीसा का डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर पद में अपॉइंट किया गया है, ठीक है। ये दोनों बन गया है उड़ीसा का डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर। ये दोनों भी बीजेपी से बिलोंग करता है, बीजेपी जो पार्टी है, बीजेपी पार्टी का लीडर है ये दोनों भी, ठीक है। तो ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि कनकवर्धन सिंह देव वो कौन से स्टेट का डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर है, ऐसा क्वेश्चन आने से आंसर होगा उड़ीसा का होगा, ठीक। अभी हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू पे क्या है? Who is the present chief minister of Andhra Pradesh? तो आंध्र प्रदेश का वर्तमान चीफ मिनिस्टर कौन है? Option A Pawan Kalyan, option B Chandrababu Naidu, option C जग Y S Jaganmohan Reddy, option D M K Stalin. थोड़ा हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो चंद्रबाबू नायडू वो भी वर्तमान आंध्र प्रदेश का चीफ मिनिस्टर है, वो उन्होंने भी पिछले बारह जून को शपथ ग्रहण किया था चीफ मिनिस्टर पद के लिए, ठीक है। वो उनसे पहले कौन चीफ मिनिस्टर था? वाई एस जगनमोहन रेड्डी था आंध्र प्रदेश का। और आंध्र प्रदेश का चंद्रबाबू नायडू जो है वो कौन सा पार्टी का है? वो तेलुगु देशम पार्टी का, वर्तमान तेलुगु देशम पार्टी का T D F, T D P बोलते हैं, तो तेलुगु देशम पार्टी का प्रेसिडेंट भी है चंद्रबाबू नायडू, ठीक है। चंद्रबाबू नायडू वो वर्तमान तेलुगु देशम पार्टी का प्रेसिडेंट भी है और वो उन्होंने रिसेंटली लोकसभा इलेक्शन में, लोकसभा इलेक्शन में जो आंध्र प्रदेश का टोटल सीट्स है पच्चीस सीट्स। उन पच्चीस सीट, सीटों में से उन्होंने, उनके पार्टी ने टोटल सिक्सटीन पद जीता है, सिक्सटीन सीट्स जीता है, तो इसलिए वो बन गया है आंध्र प्रदेश का नया चीफ मिनिस्टर, ठीक है। आंध्र प्रदेश भी सेम उड़ीसा के जैसा है, वो भी आंध्र प्रदेश भी भारत के सातवें बड़ा स्टेट है बाई एरिया में, ठीक है। एरिया के मुताबिक भारत के सातवें बड़ा स्टेट है आंध्र प्रदेश। और उन आंध्र प्रदेश का, आंध्र प्रदेश कब बना था? 1956 के फर्स्ट नवंबर को आंध्र प्रदेश एज ए स्टेट बना था, ठीक है। तो इसलिए हर साल फर्स्ट नवंबर को आंध्र प्रदेश डे भी मनाया जाता है या फिर आंध्र प्रदेश फॉर्मेशन डे मनाया जाता है। आंध्र प्रदेश का कितना राज्यसभा सीट है आंध्र प्रदेश में? ग्यारह राज्यसभा सीट्स है और टोटल पच्चीस लोकसभा सीट्स है आंध्र प्रदेश में। वर्तमान आंध्र प्रदेश का जो गवर्नर है वो कौन है? सैयद अब्दुल नाजिर, एस अब्दुल नाजिर भी बोलते हैं। तो सैयद अब्दुल नाजिर वो वर्तमान आंध्र प्रदेश का गवर्नर है, ठीक है। तो इन इस टॉपिक से हम लोगों को क्या क्या मिली है कि आंध्र चंद्रबाबू नायडू वो आंध्र प्रदेश का वर्तमान चीफ मिनिस्टर बना है और उनसे पहले कौन चीफ मिनिस्टर था? Y S Jaganmohan Reddy. Chandrababu Naidu Telugu Desam party का भी प्रेसिडेंट है वर्तमान। और आंध्र प्रदेश जो है, आंध्र प्रदेश भारत के सातवें बड़ा स्टेट है जो एरिया में, एरिया के मुताबिक। आंध्र प्रदेश कब बना था एज ए स्टेट? 1956 को बना था। आंध्र प्रदेश में कितना सीट्स है राज्यसभा का? ग्यारह सीट्स है, लोकसभा का पच्चीस सीट्स है। और आंध्र प्रदेश का वर्तमान गवर्नर कौन है? सैयद अब्दुल नाजिर। आंध्र प्रदेश का जो कैपिटल है, आंध्र प्रदेश का कैपिटल अमरावती है, ठीक है। अमरावती है आंध्र प्रदेश का कैपिटल, अमरावती है आंध्र प्रदेश का कैपिटल। और पवन कल्याण, यहाँ पे ऑप्शन ए पे जो है पवन कल्याण, वो एक फिल्म स्टार है, वो भी तेलुगु देशम पार्टी का एक लीडर है। तो पवन कल्याण को डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर पद में नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन बी चंद्रबाबू नायडू और पवन कल्याण डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर बनाया आंध्र प्रदेश का, ठीक है। अभी हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री पे है who will be the next chief next chief of the are Indian army. तो इंडियन आर्मी का, हमारे भारतीय सेना का नेक्स्ट चीफ कौन बनेगा? Option A Manoj Kumar Pandey, option B Upendra Dwivedi, option C Rajnath Singh, option D none of the above. तो रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट ने, जैसे डिफेंस मिनिस्ट्री ने नया चीफ को अपॉइंट किया गया है, ठीक है। डिफेंस मिनिस्ट्री ने नया चीफ को अपॉइंट किया, अपॉइंट किया गया है, तो वो कौन है? उपेंद्र द्विवेदी, ठीक है। लेफ्टिनेंट जनरल, जनरल उपेंद्र द्विवेदी को हमारे भारत का इंडियन आर्मी का नया चीफ पद में, पद के लिए अपॉइंट किया गया है। वो आ-, आने वाले 30 जून से नया चीफ बन जाएगा। वर्तमान जो चीफ है वो मनोज कुमार पांडे है। मनोज कुमार पांडे का, अ, टर्म खत्म होने वाला है 30 जून को, तो इसलिए 30 जून को उपेंद्र द्विवेदी टेक ओवर करेगा मनोज कुमार पांडे को, ठीक है। He also will be the thirty chief and currently working as the vice chief of Indian army. तो उपेंद्र द्विवेदी जो है वो अभी वर्तमान इंडियन आर्मी का वाइस चीफ है, वाइस चीफ है इंडियन आर्मी का उपेंद्र द्विवेदी है, और वो आने वाले, अ, 30 जून को वो हमारे भारत का तीसवें मतलब थर्टीएथ चीफ बनेगा, इंडियन आर्मी का थर्टीएथ चीफ बनेगा। तो इंडियन आर्मी का जो वर्तमान जो चीफ है मनोज कुमार पांडे वो ट्वेंटी नाइन्थ चीफ है, ठीक है, उनतीसवें चीफ है इंडियन आर्मी का। यहाँ पे जैसे इंडियन आर्मी के लिए मैंने कुछ टॉपिक यहाँ पे लाया है, पॉइंट यहाँ पे लाया है। जैसे इंडियन आर्मी का मोट्टो क्या है? सेवा परम धर्म। इंडियन आर्मी का मोट्टो है सेवा परम धर्म, और इंग्लिश में बोलते हैं सर्विस बिफोर सेल्फ, ठीक है। ये मोट्टो भी हम लोग को जानना है कि कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि इंडियन आर्मी का मोट्टो क्या है, ऐसा क्वेश्चन आने से तो आंसर होगा सेवा परम धर्म, या फिर सेवा परम धर्म हमारे कौन से, अ, फोर्सेस का मोट्टो है, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, तो आंसर होगा इंडियन आर्मी होगा, ठीक है। इंडियन आर्मी का सुप्रीम कमांडर इन चीफ जो है, सुप्रीम कमांडर चीफ जो है वो कौन, वो कौन, कौन होता है? वो प्रेसिडेंट होता है, हमारे भारत का प्रेसिडेंट होता है। जैसे वर्तमान जो द्रौपदी मुर्मू है वो भारत का प्रेसिडेंट है, तो इसलिए वो इंडियन आर्मी का सुप्रीम कमांडर इन चीफ है, ठीक है। और chief of defence staff C D S बोलते हैं, तो चीफ ऑफ इंडियन आर्मी का चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? वो जनरल अनिल चौहान है, ठीक है। जनरल अनिल चौहान वो chief of defence, defence staff. हर साल इंडियन आर्मी का पंद्रहवें जनवरी को, फिफ्टींथ जनवरी को आर्मी डे मनाया जाता है, ठीक है। इंडियन आर्मी मनाया, मनाता है आर्मी डे हर साल पंद्रहवें जनवरी को, ठीक है। तो इस टॉपिक से क्या-क्या मिला हम लोगों को, जो उपेंद्र द्विवेदी जो आने वाले दिन में हमारे इंडियन आर्मी का चीफ बन, बनेगा वो थर्टीएथ, थर्टीएथ चीफ बनेगा, और वर्तमान जो चीफ है वो मनोज कुमार पांडे है, वो ट्वेंटी नाइन चीफ है, ठीक है। और वर्तमान उपेंद्र द्विवेदी वो वर्तमान इंडियन आर्मी का वाइस चीफ है। तो इंडियन आर्मी का मोटो हम लोगों को मिल गया, सेवा परम धर्म, service before, service before self. Supreme commander in chief कौन है इंडियन आर्मी का? द्रौपदी मुर्मू है। और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ वो कौन है? जनरल अनिल चौहान है। और हर साल पंद्रहवें जनवरी को इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन बी उपेंद्र द्विवेदी। अभी हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। Which day is celebrated as the world day against child labour everywhere? तो हर साल world day world day against child labour कौन से तारीख को मनाया जाता है? Option A twelve June, option B thirteen June, option C fourteen June, option D fifteen June. तो हर साल बारह जून को बारह जून को world day against child labour मनाया जाता है। 2002 को पहले आ, अच्छा ये world day against child labour जो डे है ये ये दिन जो है वो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा मनाया जाता है हर साल, ठीक है। तो 2002 से ये मना म, मना रहे हैं 2002 से। तो इस बार 2024 में जो मनाया गया है तो उनका थीम क्या है यहाँ पे है let's act on our commitments and child labour, ठीक है। तो ये है 2024 का world day against child labour का थीम है 2024 का, ठीक है। Let's act on our commitments and child labour, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन ए ट्वेल्व जून। इस टॉपिक से हम लोगों को क्या क्या मिला कि world day world day against child labour वो दिन कौन कौन सा ऑर्गेनाइजेशन मनाता है हर साल? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन मनाता है और पिछले 2002 से मना रहे हैं। और इस बार 2024 2024 का थीम क्या है? Let's act on our commitments and child labour, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा बारह जून। अभी हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। The exercise JIMEX 24 is being is being between is being held होगा यहाँ पे is being held between which countries. तो वर्तमान जो चल रहा है एक्सरसाइज जिमेक्स 24 ये कौन से देश के अंदर होता है, कौन कौन से देश के अंदर ये एक्सरसाइज जिमेक्स होता है, ठीक है। Option A India Japan, option B India Thailand, option C India Maldives, option D India South Africa. थोड़ा हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। The exercise JIMEX is a bilateral exercise held between Indian Navy and Indian Japan Navy. तो हर साल मतलब ये एक्सरसाइज जिमेक्स जो है ये एक बायलेटरल एक्सरसाइज बायलेटरल एक्सरसाइज है, वो हमारे भारतीय नौसेना और जापान के नौसेना के बीच में होता है, ठीक है। तो एक्सरसाइज जिमेक्स का पहला एडिशन कब हुआ था? 2012 को हुआ था एक्सरसाइज जिमेक्स का पहला एडिशन। और इस बार जो हो रहा है वो आठवें एडिशन है, एट्थ एडिशन हो रहा है। तो कहाँ पे हो रहा है? जापान पे हो रहा है, ठीक है। जापान पे हो रहा है, योकोसुका, योकोसुका जापान के योकोसुका जगह पे हो रहा है एक्सरसाइज जिमेक्स 2024 का। और वो कौन सा एडिशन है? वो एट्थ एडिशन जो चल रहा है, एट्थ एडिशन एक्सरसाइज जिमेक्स का चल रहा है अभी। वहाँ पे आईएनएस शिवालिक जो है, आईएनएस शिवालिक हमारे इंडियन नेवल शिप जो है आईएनएस शिवालिक एक्सरसाइज जिमेक्स में पार्टिसिपेट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सा आईएनएस एक्सरसाइज जिमेक्स में पार्टिसिपेट किया था 2024 के, तो आंसर होगा आईएनएस शिवालिक होगा, ठीक है। यहाँ पे और कुछ पॉइंट मैंने यहाँ पे दिया है, जैसे कि हमारे इंडियन, इंडिया और जापान के बीच में जो एक्सरसाइज होता है, मेन, मेनली जो डिफेंस एक्सरसाइज होता है वो एक्सरसाइज के बारे में मैंने यहाँ पे दिया है, जैसे कि मालाबार एक्सरसाइज इंडिया और जापान के बीच में होता है, वीर गार्जियन एक्सरसाइज वो भी इंडियन, इंडिया और जापान पे जापान, जापान के बीच में होता है, सी-, सिन्यू मैत्री, सिन्यू मैत्री वो भी इंडिया और जापान के बीच में होता है, और धर्म गार्जियन जो रिसेंटली गया है, ये कुछ, अ, कुछ दिन पहले गया है ये धर्म गार्जियन, तो धर्म गार्जियन भी इंडिया और जापान के बीच में एक्सरसाइज होता है, ठीक है। तो इस टॉपिक से क्या-क्या मिला हम लोगों को कि एक्सरसाइज जिमेक्स जो है वो जापान नेवी और इंडियन नेवी के बीच में होता है, और इस बार जो हुआ है वो इस बार जो चल रहा है वो आठवें एडिशन है, और आईएनएस शिवालिक एक्सरसाइज जिमेक्स 2024 में पार्टिसिपेट कर रहा है। और एक्सरसाइज जिमेक्स का पहला एडिशन कब हुआ था? 2012 को हुआ था। कहाँ अभी जो चल रहा है वो कहाँ पे हो रहा है? जापान पे हो रहा है। और यहाँ पे एक्सरसाइज जापान और इंडिया के बीच में जो डिफेंस एक्सरसाइज होता है उनमें से कुछ नाम मैंने यहाँ पे डाला है, जैसे कि नेवी का जो होता है, नेवी का मालाबार एक्सरसाइज होता है, और एयरफोर्स का क्या होता है, वीर गार्जियन सिन्यू मैत्री एक्सरसाइज जो है इंडियन एयरफोर्स और जापान एयरफोर्स के बीच में होता है, और धर्म गार्जियन जो एक्सरसाइज है वो इंडियन आर्मी और जापान जापान आर्मी के बीच में होता है। ये तीनों एक्सरसाइज भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन ए इंडिया जापान। अभी हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। On which day international albinism awareness day is observe every year? तो हर साल इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे कौन से तारीख को मनाया जाता है? Option A twelve June, option B thirteen June, option C fourteen June, option D fifteen June. तो हर साल इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे हर साल कौन से तारीख को मनाया जाता है? तेरह जून को मनाया जाता है, ठीक है। तेरह जून को हर साल मनाया जाता है। तो ये एक डिजीज़ है, उन डिजीज़ को अवेयर करने के लिए हर साल मनाया जाता है international international albinism awareness day. कौन सा ऑर्गेनाइजेशन मनाता है हर साल? डब्ल्यू एच ओ, ठीक है। वर्ल्ड वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये मनाया मनाया जाता है हर साल तेरह जून को इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे। तो पहले international awareness day, albinism awareness day सब पहले कौन सा ईयर को मनाया गया था? 2015 को मनाया गया था। उसके बाद से हर साल मनाता मना मनाया जा रहा है। तो इस बार जो इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे इस बार 10 साल पूरा हो गया है। तो ये 10 साल पूरा होने के लिए होने के बाद इस बार जो थीम जो बना है वो Ten years of international albinism, I A D मतलब है international albinism awareness day, a decade of collecting collective progress. तो ये है 2024 का इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे का थीम है, ten years of I A D a decade of collective progress, ये है थीम 2024 का इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे का। तो ये क्वेश्चन हम लोग को, ये टॉपिक से हम लोग को क्या क्या मिला कि तेरह जून को हर साल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे मनाया जाता है। International international albinism awareness day सबसे पहले 2015 को मनाया गया था। और कौन सा ऑर्गेनाइजेशन मनाता है? डब्ल्यू एच ओ मनाता है हर साल। और इस बार 2024 का थीम क्या है? Ten years of I I D a decade of collective progress, ये है 2024 का इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे का थीम है। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन बी थर्टीन जून। अभी हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन पे क्या है? Who has won the bronze in women's triple jump event at the Indian Grand Prix 2024 recently? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्पेशली हमारे असम के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। ठीक है, तो इंडियन ग्रैंड प्रिक्स थ्री 2024 में जो वर्तमान बेंगलोर में जो हुआ था, रिसेंटली रिसेंटली बेंगलोर में जब जो हुआ था इंडियन ग्रैंड प्रिक्स थ्री 2024, तो ये चैंपियनशिप में ये चैंपियनशिप में ट्रिपल जंप जो इवेंट है उनमें वो इवेंट में ब्रॉन्ज मेडल किसने जीता है? Option A Purva Hitesh Sawant, option B Sarvari Avinash Parule, option C Amrika Narzary, option D none of the above. थोड़ा हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। The Indian Grand Prix three 2024 athletics meet held in Bengaluru Karnataka on 12 June. तो 12 जून को तो कर्नाटका के बेंगलुरु में इंडियन ग्रैंड प्रिक्स थ्री 2024 जो एथलेटिक्स हुआ था, एथलेटिक्स मीट जो हुआ था, चैंपियनशिप जो हुआ था, वो बारह जून को हुआ था बेंगलुरु में, कर्नाटका के बेंगलुरु में। तो ये जो चैंपियनशिप है ये कौन सा ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइज करता है? Athletics federation of India organise करता है। तो हर साल athletics federation of India organise करता है। तो इस बार भी athletics federation of India India द्वारा इंडिया के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था। ठीक है, तो वहाँ पे बहुत सारा इवेंट खेला गया था। तो वहाँ पे पूर्वा हितेश सावंत पूर्वा हितेश सावंत ने वुमेन्स ट्रिपल जंप इवेंट में वुमेन्स ट्रिपल जंप इवेंट में गोल्ड जीता जीती है। और सरवरी अविनाश पारुले और अम्बिका नार्जारी अम्बिका नार्जारी जो है वो हमारे असम का है। ठीक है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, क्योंकि अम्बिका नार्जारी हमारे असम का है। उन्होंने Women's triple jump event event में ब्रॉन्ज मेडल जीती है, ठीक है। तो समझाते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे, on which day world blood donor day is observe every year. तो हर साल वर्ल्ड ब्लड डोनर डे कौन से तारीख को मनाया जाता है? Option A fourteen June, option B thirteen June, option C four, option A twelve June, option B thirteen June, option C fourteen June, option D fifteen June. थोड़ा हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोग को मिल जाएगा यहाँ पे। तो हर साल कार्ल लैंडस्टेनर के बर्थ एनिवर्सरी को स्मरण करके हर साल चौदह जून को वर्ल्ड ब्लड डोनर डे मनाया जाता है, ठीक है। याद रखना, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि वर्ल्ड ब्लड डोनर डे जो हर साल चौदह जून को मनाया जाता है वो किनके बर्थ एनिवर्सरी पे मनाया जाता है, स्मरण करके मनाया जाता है। तो ऐसा क्वेश्चन आंसर तो आंसर होगा कार्ल लैंडस्टेनर होगा, ठीक है। तो अभी हम जानते हैं कार्ल लैंडस्टेनर कौन है। और कार्ल लैंडस्टेनर वो हमारे जो ब्लड ग्रुप है, ब्लड ग्रुप को उन्होंने डिस्कवर किया था नाइनटीन थर्टी को, ठीक है। नाइनटीन थर्टी को उन, उनको ब्लड ग्रुप ए बी ओ जो है वो डिस्कवर करने की वजह से नाइनटीन थर्टी को नोबेल प्राइज़ भी मिला था, Nobel Nobel prize in medicine nineteen thirty को उनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था, ठीक है। तो ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि कार्ल लैंडस्टेनर को कौन से ईयर में नोबेल प्राइज़ मिला था, अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर होगा नाइनटीन थर्टी। या फिर नोबेल प्राइज़ के कौन सा आ, मतलब कौन सा नोबेल प्राइज़ दिया गया था कार्ल लैंडस्टेनर को, ऐसा क्वेश्चन आने से तो आंसर होगा नोबेल प्राइज़ इन मेडिसिन होगा, ठीक है। तो नोबेल प्राइज़ का कैटेगरी होता है, जैसे नोबेल प्राइज़ इन पीस हो, होता है, नोबेल प्राइज़ इन इकोनॉमिक्स होता है, नोबेल प्राइज़ इन फिजिक्स होता है, वैसे ही same Nobel prize in medicine में कार्ल लैंडस्टेनर को दिया गया था। किस लिए दिया गया था? वो उन्होंने blood group A B O discover किया था, ठीक है। A B O blood group को डिस्कवर किया था, उसके वजह से कार्ल लैंडस्टेनर को नाइनटीन थर्टी को Nobel prize in medicine award दिया गया था, ठीक है। तो इस बार दो हज़ार चौबीस का Nobel prize world blood donor का थीम क्या है? Twenty years of celebrating giving thank you blood donors, यह है दो हज़ार चौबीस का थीम है, वर्ल्ड ब्लड डोनर डे का थीम है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा option C fourteen July, fourteen June sorry. अभी हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। Which rank secured by India in the twenty twenty four global peace index recently. तो दो हज़ार चौबीस के global peace global peace index में हमारे भारत ने कौन सा नंबर, कौन सा रैंक सिक्योर किया है? Option A thirty first, option B one hundred six, option C one hundred sixteen, option C option D one hundred twenty six. थोड़ा हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। Global peace index has been publishing every year by Institute for Economics and Peace. तो Institute for Economics and Peace के द्वारा हर साल ग्लोबल पीस इंडेक्स पब्लिश करता है। तो इस बार जो पब्लिश किया था 2024 का जो इंडेक्स पब्लिश किया था रिसेंटली, तो वहाँ पे हमारे भारत ने 116th रैंक मिला था, हमारे भारत को 116th रैंक मिला था आउट ऑफ 163 कंट्रीज। तो ये जो institute for economics and peace जो है, जो है वो टोटल 163 कंट्री, कंट्री के कंट्री में ये ग्लोबल पीस इंडेक्स उनको ऑब्जर्व करके ग्लोबल पीस इंडेक्स बनाता है। तो हर साल तो ओवरऑल 163 कंट्री के अंदर हमारे भारत ने सिक्योर किया है 116th रैंक सिक्योर किया है, ठीक है, ग्लोबल पीस इंडेक्स 2024 में। तो ग्लोबल पीस, पीस इंडेक्स का जो 2024 में, ग्लोबल पीस इंडेक्स का दो, 2024 में पहला स्थान मिला, मिला है आइसलैंड को, दूसरे स्थान मिला है आयरलैंड को और तीसरे स्थान मिला है ऑस्ट्रिया को, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन सी 116th। अभी हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पे, लास्ट क्वेश्चन है आज का। Which country is hosting the fiftieth G seven summit? तो वर्तमान जो चल रहा है पिछले 13 जून से 15 जून तक जो चल रहा है, 13 जून से शुरू हुआ है तो आज ख़त्म होगा 15 जून, आज जैसे 15 जून आज ख़त्म होगा। तो फिफ्टियथ अभी जो जी सेवन का समिट चल रहा है वो फिफ्टियथ समिट है। तो अभी क्वेश्चन है यहाँ पे कौन सा देश होस्ट कर रहा है? Option A Canada, option B Italy, option C France, option D Russia. थोड़ा हम भी आप यहाँ पे डिस्कस करते हैं और पहले जानते हैं कि जी सेवन का, जी सेवन के बारे में। जी सेवन क्या है? Group of seven. G seven का फुल फॉर्म है ग्रुप ऑफ सेवन, जैसे जी ट्वेंटी होता है वैसे जी जी सेवन भी है, ठीक है। तो जी सेवन एक inter governmental, governmental political and economic forum है। जी सेवन का मेंबर कौन सा कौन सा कंट्री है? France, Germany, Italy, Canada, Italy, Japan, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट्स, ठीक है। 1 2 3 4 5 6 7, ये 7 कंट्री जो है जी सेवन का मेंबर है, परमानेंट मेंबर है, ठीक है। जी सेवन का पहला एडिशन कब हुआ था? 1975 को हुआ था। जी सेवन का पहला एडिशन 1975 को हुआ था और अभी जो चल रहा है वो फिफ्टियथ एडिशन है, ठीक है। सॉरी, जी सेवन का पहला समिट, पहला समिट कब हुआ था? 1975 को हुआ था और अभी जो चल रहा है वो फिफ्टियथ समिट है। वो कहाँ पे हो रहा है? इटाली पे हो रहा है, ठीक है। इटाली का, इटाली पे हो रहा है, इसलिए इटाली का प्राइम मिनिस्टर जो वर्तमान जो प्राइम मिनिस्टर है जॉर्जिया मेलोनी, वो जी सेवन, जी सेवन दो हज़ार चौबीस का जो समिट है उनमें प्रेसिडेंट बनी है, ठीक है, वो होस्टिंग कर रही है, ठीक है।
याद रखना इस टॉपिक से क्या क्या मिला हम लोग को। इटाली के बारे में हम लोग, इटाली का वर्तमान प्राइम मिनिस्टर के बारे में हम लोग को मिल गया कि जॉर्जिया मेलोनी है, वो fiftieth G seven G seven summit का प्रेसिडेंट बनी है। और fiftieth G seven G seven summit कहाँ पे हो रहा है? वो इटाली पे हो रहा है। कौन सा तारीख से हो रहा है? पिछले तेरह तेरह जून से शुरू हुआ है और आज खत्म होगा, पंद्रह जून को खत्म होगा, ठीक है। आज जैसे पंद्रह जून है, आज खत्म होगा। Forty nine G seven summit कब हुआ था? कहाँ पे हुआ था? जापान पे हुआ था, 2023 को हुआ था। 2023 पे जापान पे हुआ था फोर्टी नाइन जी सेवन समिट। और आने वाले 2025 में जो fifty first G seven summit होगा वो कहाँ पे होगा? कनाडा पे होगा। याद रखना जी सेवन का फोर्टी नाइन समिट कहाँ कहाँ पे हुआ था? समिट जापान पे हुआ था। और fifty first G seven summit कहाँ पे होगा? 2025 को होगा, कनाडा पे होगा, ठीक है। और अभी जो चल रहा है जी सेवन समिट वो फिफ्टी समिट है, कहाँ पे चल रहा है? इटाली पे चल रहा है, ठीक है। और जी सेवन का पहला समिट कहाँ पे हुआ था? फ्रांस पे हुआ था, 1975 को हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन बी इटाली। अभी हम जाते हैं आज के क्वेश्चन क्वेश्चन दर्रे पे। तो पहला क्वेश्चन में है who is the present governor of Orissa. तो उड़ीसा का वर्तमान गवर्नर कौन है? Option A Raghubar Das, option B S Abdul Nazeer, option C Mohan Charan Majhi, option D Y N Y S Jaganmohan Reddy. Question number two पे है with which country India organise the exercise Dharma Guardian. तो इंडिया इंडियन आर्मी जो होता है, इंडियन आर्मी कौन से देश के साथ एक्सरसाइज धर्मा गार्जियन ऑर्गेनाइज करता है? Option A Thailand, option B Japan, option C China, option D Malaysia. तो कौन से देश के आर्मी के साथ एक्सरसाइज धर्मा गार्जियन मतलब करता है? यहाँ पे चार जो ऑप्शन है, ये चार ऑप्शन का एक आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे क्या है, who discovered the blood group A B O. तो एक blood group A B O किन्होंने डिस्कवर किया था? Option A Karl Landsteiner, option B Jonathan Trott, option C Alfred Nobel, option D Albert Einstein. तो ये तीनों आंसर का, ये तीनों क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। आप लोगों के कमेंट बॉक्स के कमेंट के लिए मैं वेट करके रहूँगा और आंसर देने में उतना दिक्कत नहीं होगा, जैसे कि थोड़ी देर पहले डिस्कस किया है हम लोगों ने। कोशिश करना आंसर देने के लिए, और जिसका भी आंसर करेक्ट होगा उनका नाम मैं नेक्स्ट वीडियो में मेंशन करके दे दूंगा। अभी हम जाते हैं हमारे लास्ट वीडियो का क्वेश्चन ऑफ the day का आंसर करने में। तो पहला क्वेश्चन पे क्या था, which rank has placed by R Praggnanandhaa in 2024 Norway chess competition. तो ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस के नॉर्वे चेस कंपटीशन में आर प्रज्ञानंदा कौन सा रैंक, कौन सा रैंक मिला था, कौन सा रैंक सिक्योर किया था? तो यहाँ पे आंसर होगा option C third. Question number two पे क्या है, who has won the women's singles title at the 2024 French Open. तो फ्रेंच ओपन 2024 के फ्रेंच ओपन जो रिसेंटली ख़त्म हुआ था, वहाँ पे वुमेन्स सिंगल्स टाइटल किस, किसने जीता था? ईगा स्वेटेक, ईगा स्वेटेक ने जीता था, जीती थी ईगा स्वेटेक ने। क्वेश्चन नंबर थ्री पे है, Kaustubh Hazarika is an Indian sports person, he is related to कौन which sport. तो कौस्तुभ हजारिका वो भारत के एक स्पोर्ट्स पर्सन है, वो कौन सा खेल के साथ जुड़े हैं? तो यहाँ पे आंसर होगा आर्म रेसलिंग होगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो को अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि दूसरों को मिल जाए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पेज को फॉलो कर दीजिएगा और वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।